Hello everyone, welcome to YES Academy. I hope आप लोग सब अच्छे होंगे। आज इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं जो आप लोग की जनरल हिंदी क्लासेस चल रही थी उसका पार्ट टू है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर कर रहे हैं, प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है। तो आप लोग वीडियो को ध्यान से देखिएगा। जो लोग चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं चैनल को फटाफट आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए बिना देर के वीडियो को शुरू करते हैं। किसी बार किसी भी क्वेश्चन का आंसर बनता है आप लोग से कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर कीजिएगा। चलिए आज का पहला क्वेश्चन है जिसका आंसर सभी लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है। एक क्वेश्चन आप लोग के लिए होमवर्क के लिए, देखते हैं कितने लोग बता पाते हैं। यदि आप लोगों से इसका आंसर बन जाता है, जिसका भी आंसर सही होगा उसके आंसर को कमेंट बॉक्स में पिन कर दिया जाएगा या रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो आप लोग चेक कर सकते हैं कि इसका आंसर सही है। क्वेश्चन क्या है, हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? क्वेश्चन ध्यान से सुनिएगा, हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन आप लोगों के सामने है, चौदह सितंबर, पाँच सितंबर, दो अक्टूबर या चौबीस जनवरी। ऐसे ऑप्शन है तो आप लोगों को इसका आंसर तो बन जाना ही चाहिए। नहीं बनता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जाके चेक कर लीजिए या गूगल पे जाके सर्च कर सकते, इसका आंसर जरूर आप लोग पता कर लीजिए क्योंकि बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। आज का पहला क्वेश्चन है जो बहुत ही महत्वपूर्ण है, अति सूधो स्नेहो को मारक किस पंक्ति है, यानी यह किसकी पंक्ति है? आलम, ठाकुर बोध या घनानंद। अति सूधो स्नेह कुमारक किसकी पंक्ति है आप लोग को बताना है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन फोर्थ घनानंद जी। किसकी? घनानंद जी की यह कृति है। ऑप्शन फोर्थ आप लोग का राइट आंसर होगा। एक बात और बताना आप लोग से भूल गया, इसका पीडीएफ लेना चाहते हैं तो आप लोग Telegram चैनल जरूर फॉलो कर लीजिए, ज्वाइन कर लीजिएगा। अगला सवाल लेते हैं, कालिंदी का पर्यायवाची क्या है? आप लोगों को पर्यायवाची, उपसर्ग, विलोम, प्रत्यय, ये सब आप लोगों से बनना ही चाहिए। कालिंदी का पर्यायवाची क्या होगा? सरस्वती, गंगा, लक्ष्मी या यमुना। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। कालिंदी का जो पर्यायवाची होगा ये होगा यमुना। क्या होगा? यमुना जो है कालिंदी का पर्यायवाची शब्द होगा। ठीक है, कुछ सवाल जवाब हो आप लोग कमेंट कीजिएगा, आप लोग को रिप्लाई जरूर किया जाएगा। अगला सवाल है, आधुनिक हिंदी साहित्य की पहली आत्मकथा के लेखक कौन माने जाते हैं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फटाफट बताइए। आधुनिक हिंदी साहित्य के पहली आत्मकथा के लेखक कौन माने जाते हैं? आप लोगों के सामने ऑप्शन है, आप लोग बताइए। आप लोग वन टू थ्री फोर करके भी आंसर दे सकते हैं कि इसका आंसर ए होगा। इसका सही जवाब होगा, ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन थर्ड हरिवंश राय बच्चन आधुनिक हिंदी साहित्य के पहली आत्मकथा के लेखक हैं। ठीक है, आप लोग ध्यान दीजिएगा। अगला सवाल है, कार्य के आरंभ में ही विघ्न पड़ना किस मुहावरे का अर्थ है? यानी कार्य के आरंभ में ही विघ्न पड़ना मुहावरे का अर्थ क्या होगा?
इसका सही होगा ऑप्शन थर्ड, सिर मुड़वाते ही ओले पड़ना, यानी ऑप्शन थर्ड आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला सवाल है, किस कवि को कवियों का कवि कहा जाता है? किस कवि को कवियों का कवि कहा जाता है? आप लोग को याद रखना है, भी वी वी आई पी है, आप लोग समझ लीजिएगा। धर्मवीर भारती, रामेश्वर बहादुर सिंह, सर्वस्व दयाल सक्सेना या रघुवीर सहाय। ध्यान दीजिएगा, कवियों का कवि जो कहा जाता है रमेश्वर बहादुर सिंह जी को जो है कवियों का कवि कहा जाता है। ऑप्शन सेकंड यानी दो आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, और आप लोगों से रिक्वेस्ट है, वीडियो को अभी तक लाइक और शेयर नहीं की है तो आप लोग फटाफट इस वीडियो को शेयर कर दीजिए और लाइक कर दीजिए। चलिए अगला सवाल है, इंद्रियों को जीतने वाले के लिए क्या एक शब्द है? इंद्रियों को जीतने वाले के लिए एक शब्द क्या होगा? इंद्रियों को जीतने वाले के लिए शब्द होगा आप लोग जितेंद्रिय। क्या बोलते हैं? इंद्रियों को जीतने वाले को बोलते हैं जितेंद्रिय, यानी ऑप्शन फोर्थ। अगला सवाल है, पवन का संधि विच्छेद बताना है और आप लोगों से एक, एक क्वेश्चन एक्सपेक्ट करते हैं कि बन जाना चाहिए। पवन का संधि, संधि विच्छेद क्या होगा और संधि कितने प्रकार की होती है, कमेंट बॉक्स में आप लोगों से लिखना है। मैं बहुत सारे वीडियो में आप लोगों से इस क्वेश्चन का आंसर पूछ चुका हूँ, बहुत लोग क्वेश्चन गलत कर रहे हैं इसलिए मैं बार बार पूछ रहा हूँ। पवन का संधि विच्छेद आप लोग बताना है और संधि कितने प्रकार की होती है कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। ध्यान दीजिएगा, पवन का जो संधि विच्छेद होगा ये होगा पोधन अन। क्या होगा? ऑप्शन फोर्थ आप लोग का राइट आंसर होगा। और संधि कितने प्रकार की होगी ये तो आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखना है। ठीक है, आप लोग ध्यान दीजिएगा इसको। अगला सवाल है, पुनर्जन्म का संधि विच्छेद क्या होगा? पुनर्जन्म का संधि विच्छेद क्या होगा? आप लोग ध्यान दिया, देना चाहिए। आप लोग से एग्जाम में एक या दो संधि संधि से क्वेश्चन जरूर पूछे जाएंगे, समास से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ये कंफर्म है। पुनर्जन्म का संधि विच्छेद जो होगा ये होगा ऑप्शन थर्ड पुनर्धन आजन्म। ठीक है, ऑप्शन थर्ड आप लोग का सही जवाब होगा। ठीक है, अगला सवाल, नाक रगड़ना का क्या अर्थ होगा? नाक रगड़ना बहुत अच्छा क्वेश्चन है। नाक रगड़ना का अर्थ होगा दीनतापूर्वक प्रार्थना करना। क्या होगा? दीनतापूर्वक प्रार्थना करना। ठीक है, अगला सवाल, उन्मूलन का विलोम क्या होगा? उन्मूल का उन्मूलन का विलोम क्या होगा? इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन थर्ड रोपण। क्या होगा? ऑप्शन थर्ड आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आप लोग ध्यान दीजिएगा। अगला सवाल लेते हैं, संकर शब्द किसे कहते हैं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। संकर शब्द किसे कहते हैं?
संकर, देशज, विदेशज, ये सब आप लोग को पता होना चाहिए। संकर शब्द बोलते हैं दो भाषा, क्या है, दो भाषा के शब्दों से मिलकर बना शब्द जो होता है उसे संकर शब्द कहा जाता है। ऑप्शन फोर्थ आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, नाक का बाल होना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? तू मेरे नाक का बाल है, ऐसे नहीं बोलते, मुहावरा बनता है, तो आप लोग बताना नाक का बाल होना क्या होता है। ये होगा राइट आंसर होगा ऑप्शन थर्ड, अधिक प्रिय होना। क्या होगा? अधिक प्रिय होना। ठीक है, अगला सवाल, अश्व का पर्यायवाची शब्द निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है? और ध्यान देना इस पे नहीं पे बहुत लोग ध्यान नहीं देते हैं, बस पढ़े अश्व का पर्यायवाची शब्द होगा तो घोड़ा लगा के आ जाएंगे, जो आंसर गलत हो जाएगा। बहुत सारे इसमें आंसर है घोड़ा का पर्यायवाची है, लेकिन पहले ऑप्शन में घोड़ा देखेंगे तो लगा के आ जाएंगे कि हाँ अश्व का पर्यायवाची शब्द पूछा था, लेकिन ऐसा नहीं है। यहाँ नहीं पे भी क्वेश्चन को आप लोग ध्यान से पढ़ना है। अश्व का जो पर्यायवाची शब्द नहीं है ये है आप लोग का कटक। क्या है? कटक, ऑप्शन सेकंड इसका राइट आंसर होगा। लेकिन बहुत लोग घोड़ा लगा के आ जाएंगे, बहुत लोग घोटक है भी ध्यान देते हैं, यानी पहले ऑप्शन वाले तो घोड़े लगाएंगे सबसे ज़्यादा, जो अश्व का पूरा क्वेश्चन नहीं पढ़ेंगे। ठीक है, इसका राइट आंसर होगा सेकंड, आप लोग ध्यान दीजिएगा। अगला सवाल है, जो एक स्थान पर टिक कर नहीं रहता वाक्य के लिए एक शब्द कौन सा होगा? इसका राइट होगा यायावर। क्या होगा? यायावर, ऑप्शन थर्ड आप लोग का राइट आंसर होगा। आप लोग ध्यान दीजिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल हो जाता है। अगला सवाल है, समास का अर्थ क्या होगा? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और एक क्वेश्चन और आप लोग से पूछते हैं कि समास कितने प्रकार का होता है, कमेंट बॉक्स में आप लोग बताना है। समास कितने प्रकार का होता है? समास का अर्थ क्या होगा? संक्षेप, विच्छेद, नवीन अर्थ या विस्तार। ध्यान दीजिएगा, इसका सही जवाब होगा ऑप्शन फर्स्ट, संक्षेप। क्या होगा? संक्षेप समास का शब्द होगा संक्षेप। ठीक है, चलिए तो ये रहे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आप लोग एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। आप लोग को यह वीडियो कंटिन्यू अभी रहेगी, आप लोग का रिस्पांस भी अच्छा रहा है तो आप लोग वीडियो को लाइक और शेयर, चैनल पर जुड़े हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ठीक है, कुछ सवाल जवाब हो आप लोग कमेंट कीजिए, आप लोग को रिप्लाई जरूर किया जाएगा। ठीक है, आप लोग सवालों का जवाब दिया जाएगा। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।